महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव नजदीक है, लेकिन महाविकास अघाड़ी में मुख्यमंत्री पद के चेहरे पर सहमति बनने के संकेत नहीं दिख रहे हैं। मुख्यमंत्री पद के चेहरे को लेकर महाविकास अघाड़ी के तीनों दलों में जबरदस्त घमासान जारी है। लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद कांग्रेस बड़ी पार्टी की भूमिका में नजर आई थी, लेकिन हरियाणा चुनाव के नतीजों के बाद उसका विमान जमीन पर आ चुका है। अब पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने भी इस मौके का फायदा उठाते हुए आक्रामक रुख अपनाना शुरू कर दिया है।
महाविकास आघाडीमध्ये जर काही वाद होणार नसेल तर मी तेव्हाही बोललो, आत्ताही बोलतो, काँग्रेसने आज नाव जाहीर करावं किंवा राष्ट्रवादीने करावं, काँग्रेस आणि राष्ट्रवादीने एकमेकात बघावं. मी त्यांच्यापैकी कोणी नाव जाहीर केलं तरी माझा आत्ता पाठिंबा तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीने देतो.
आपने उद्धव ठाकरे का बयान सुना ही। अब इस पर कांग्रेस नेता पृथ्वीराज चौहान ने उद्धव ठाकरे पर क्या तंज कसा है, ये भी देखिए।
कधीही महाराष्ट्रामधली परंपरा आहे की आपण जेव्हा विरोधी पक्ष म्हणून निवडणुकीला सामोरं जातो तेव्हा आपण कोणीही चेहरा प्रोजेक्ट करत नाही.
वहीं महाविकास अघाड़ी को मुख्यमंत्री पद के चेहरे की जरूरत नहीं है, ऐसा कहने वाले एनसीपी शरद पवार के प्रमुख शरद पवार का भी अब मन बदल गया है और अब उन्हें अपने पोते रोहित पवार में भावी मुख्यमंत्री नजर आ रहे हैं या नहीं, इस पर सवाल उठ रहे हैं। मुख्यमंत्री पद के लिए एक साथ आए तीनों दल महाराष्ट्र को सक्षम विकल्प देने में असफल हो रहे हैं और ये बात अब मतदाताओं के ध्यान में आने लगी है।